हेल्थ, ब्यूटी और प्रोडक्ट्स के रिव्यू से रिलेटेड जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
विक्स से घटाएं पेट की चर्बी तीन दिन में। नमस्कार दोस्तों, इस चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, विक्स का यूज़ ओनली कोल्डेशन में ही नहीं किया जाता, ओनली सर्दी खांसी में ही नहीं किया जाता है। इसको बहुत सारे ब्यूटी टिप्स में भी विक्स का यूज़ किया जाता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बतला रहे हैं विक्स से किस तरह से पेट की चर्बी को तीन से पाँच दिन में आप कम कर सकते हैं। तो आइए शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको एक विक्स का विक्स मार्केट से लेना है। ये विक्स वेपोरब का यूज़ हमने किया है। विक्स आप विक्स ले लेंगे। विक्स लेने के बाद उसको आपको पेट की चर्बी पे अप्लाई करना है। ये रख के एक बाउल लेंगे और थोड़ा सा ये आपको ये विक्स का हमने ये निकाल लिया। इसको आप बाउल में आप ऐसे करके बाउल में ये देखिए यहाँ पे हमने बाउल में रख दिया, ये बाउल में रख दिया। अब आपको इस पे दूसरा चीज़ जो हमने लिया है वो बेकिंग पाउडर का यूज़ हमने किया। बेकिंग पाउडर और विक्स के यूज़ से ही पेट की चर्बी को या अननेसेसरी जो फैट है उसको कम किया जाता है। तो बेकिंग पाउडर को आपको ये देखिए, ये बेकिंग पाउडर को हमने थोड़ा सा फाड़ने के बाद फिर अंदर से आपको जितनी मात्रा में आपने विक्स का यूज़ किया है उतनी ही मात्रा में आपको बेकिंग का भी यूज़ करना है। ये देखिए, ये इतनी सी मात्रा में हमने विक्स का यूज़ किया, बेकिंग पाउडर का भी यूज़ आपको लगभग इतनी ही मात्रा में करना है। ये मिला के फिर आपको इसको फेंट लेना है अच्छे से। ये देखिए, ये यहाँ पे अच्छे से मिला लेना है। ये ये एक पेस्ट की तरह बन जाएगा दोस्तों। ये देखिए, ये बेकिंग और विक्स को आप एक पेस्ट की तरह बना लेंगे। ये यहाँ पे हमने एक पेस्ट की तरह बना लिया। जितनी मात्रा का आपको रिक्वायर है उतनी मात्रा में आप इसको बनाएंगे एक छोटे से बाउल में। ये देखिए, यहाँ पे आप आपका ये पेस्ट हो गया है रेडी। अब इसको यूज़ करना है आपको आपकी फालतू चर्बी को कम करने के लिए। तो ये देखिए, ये हाथ की उंगली की पोर की सहायता से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आप पेट पे सपोज that ये पेट पे आपको यूज़ करना है, ये यहाँ पे इस तरह से ऐसा आपको आपको पेट के पोर्शन के आउटसाइड का जो पोर्शन है स्टोमैक का उस पर यूज़ करना है। ये यहाँ पे यूज़ करने के बाद आप 10 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है। दोस्तों, 10 मिनट के बाद आपको ये यहाँ पे हमने यूज़ किया। 10 मिनट के बाद आपको कॉटन की सहायता से एक कॉटन का टुकड़ा लेंगे, एक या रुई का जो कॉटन आता है उससे आप इसको पानी में अच्छी तरह से भिंगा लेंगे कोल्ड वाटर में। फिर आपको इसका इस तरह से पूरा इसको अप्लाई करके निकाल लेना है। ये यहाँ पे ये देखिए इस तरह से फिर आपको ये देखिए हल्के बारीकी से इसको पोंछ लेना है। पोंछने के बाद आपको 10 से 15 मिनट के बाद आप इसके ऊपर आप कोई भी जो क्लॉथ आप यूज़ करते हैं वो पहन लेंगे। आप देखेंगे कि आपके स्किन से एक पानी का बराबर सा ये निकल रहा है, तो वो जो है अंदर की चर्बी का जो पानी का पोर्शन है वो पूरा बाहर आएगा। और इस तरह से आप सप्ताह में तीन चार दिन यूज करेंगे तो आपका अननेसेसरी फैट जो है अननेसेसरी फैट कंट्रोल में आएगा और आपका पेट की चर्बी ख़त्म हो जाएगा, धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों सुबह सात बजे हम रोज़ नए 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 वीडियो आपके हेल्थ और ब्यूटी से रिलेटेड आपको देते हैं। हम आशा करते हैं ये चैनल आपने ज़रूर सब्सक्राइब किया होगा।